हेलो बैच्चों गुड इवनिंग क्या हाल चाल उमीद कर सब लोग बढ़ी होंगे बेटा आज हम बात करने वाले हैं कि हम इससा कॉस्ट और एफम की सेप्टेंबर चौ बिसकी निये कैसे त्यारी करनी है बेटा यह मैं आज वीडियो बना रहा हूं 15 सेप्टेंबर के दिन 19 सेप्टेंबर का कॉस्ट का पेपर है और 23 सेप्टेंबर का एफम का पेपर है एफम एफम का तो अभी हम बेटा डिसकस करने वाले यहां पर कि आपको कैसे बेटा कॉस्ट का आपका पेपर है 19 सेप्टेंबर को ठीक है 19 सेप्टेंबर को बेटा आपका कॉस्ट का पेपर है तो आपको क्या करना है बेटा इसके अंदर तीन चीज़ों को करना है प्राइटी लेवल के साथ से उतारूं प्राइटी वन है हमारी priority 1 है बिटा जो revision question मैंने share करें आपको है न जी जो revision question मैंने आपको share करें priority 1 हो है सबसे पहले आप उसे करेंगे फिर बिटा साथ में priority 2 करेंगे आप priority 2 में क्या करेंगे बिटा priority 2 में करेंगे दर case base mcq जो मैंने आपको दिये है 10 marks वाले ठीक है जी दो माक्स वालों में अभी हम टाइम लगाएंगे सिर्फ दस माक्स वालों पर फोकस करेंगे प्रायर्टी 2 हो जाएगी और प्रायर्टी 3 होगी आपकी रिमेनिंग मॉड्यूल कोशन से मतलब क्या है बेटा मैंने काफी सारे मॉड्यूल के कोशन अल्डेडी रिवीजन कोशन के अंदर इंक्लूट कर रखे हैं उसके इलावा जो रह गए हैं वो आप मॉड्यूल के कोशन कर सकते हैं ठीक है जी तो इस ओर्डर में आपको कोशन पकर के चलने तो माल लियाज पंदा तारिक है आप 16 तारिक से अले के इस स्केड्यूल को फॉलो करते हैं तो आपके बाद सोला सत्रा-थ्फै स्कूनौल तीन दिन होगे तिन दिन होगे कोश्ट कों करने के तो आप क्या करेंगे पहले दो दिन का टागेट रकेंगे आप Corn on यहां जैसे की स कौन-कौन से हैं ठीक है तो हमसाद चैप्टर का flow क्या रखेंगे वो भी समझ दीजे सबसे पहले आप करेंगे overheads and ABC process costing ठीक है फिर करेंगे आप standard marginal ठीक है फिर आप करेंगे बिटा हमारा budget cost sheet सबसे पहले बेटा आप इन chapters पर focus करेंगे क्योंकि ये chapters आपने कल दिये 60 marks आपके वैसे ही पक्यक हो गए है ठीक है जी तो in terms of chapter in terms of chapter आपकी priority रहेगी है ठीक है इसके बाद जब याले chapter से जाए फिर हमें कौसे chapter करने है फिर आज एक हमारा material जितने भी budget chapter है material service costing ठीक है जी तो बेटा इस तरीके से पहले आपको ये वाले chapters करने है ठीक है जी और फिर उसके बाद बेटा आपको ये वाले chapters करने है करने कौन से question है इसके बेटा वो मैंने बता दिये सबसे पहले हम revision वाले question करेंगे फिर जो 10 marks वाले case based mcq है वो करेंगे और फिर बेटा जो module के question अगर आपको उसके बाद भी time बचता है तो आपको module के questions कर सकते हैं जो आपके यहाँ पर already cover नहीं तो repetition को मैं avoid करते हो चलेगी अब sir question आएगा दिमाग में ये questions करने कैसे है 130 questions यहाँ पे है लग भग ठीक है 20 to 25 questions यहाँ पे है इसकी ने time बचे है तो बेटा मैं आपको बदाये तो आपको क्या करना है ठीक है सिर्फ इस point of time पे आके मैं आपसे कह रहा हूँ वरना मैं कभी भी नहीं कहा था बिना लिखे करो इस point of time पे आके कह रहा हूँ आपको out of these 130 60 to 70 questions solve करने है out of these 130 60 to 70 questions solve करने है बाकी जो आपको पढ़ते ही समझ में आ गया कि यह मुझे आता है उसको सिर्फ audit कर लिजे यह उसकी main adjustment खाली solve कर लिजे लिखके आप इसमें से 60 to 70 questions ही solve करेंगे ठीक है तो बेटा revision questions सारे हाथ से लिखके solve नहीं करने ठीक है जी और बेटा जो remaining model question है सेम कोशिश करिए calculator पर लिखके और जितना कम लिखके कर सकते हैं उतने कब में आप कर लीजे ठीक है जी तो यह strategy रही cost की क्योंकि बेटा आज से अगले तीन दिन में हमाँ target यह होना चाहिए कि जादा से जादा चीज़े हमारी आखों के सामने से निकल जाए ज्यादा से जादा चीज़े हमाँ के सामने से निकल जाए इस नहीं ज़र हम इस तरीके से करेंगे तो यह तो बात हो कि इससे cost की अब आ जाते हम FM की FM का है बेटा 23rd September ठीके जी 23rd September को हमारा FM का same priority रहेगी बेटा इसमें भी सबसे पहले revision question सबसे पहले revision question फिसर हमारे case base MCQ और फिर बेटा remaining module question ठीके जी same priority सार इसमें रहेगी इसी priority में करना है बेटा revision question आपके around 70 है 70 to 80 question से आपके revision वाले तो इसमें से again आधे जो आपको सबसे cut in लग रहे है वो आप पहले हाँ से solve करेंगे ऐसी बेटा case base MCQ की बात करों तो 15 से 20 है ठीके तो again इसमें से सब आप फटा-फट calculator पर solve करेंगे जो आपको कटने लग रहे है उसे लिखके solve करेंगे और मेंटा remaining module question को भी आप कोईश करेंगे calculator पर थोड़ा बहुत लिखके ही solve करें time जादा ना लगा है consumption जादा करें basically अब हमारा objective यह होगा इन में सब chapter की बात करें अगर हम तो आपको सबसे पहले priority पर कौनकों से चप्टर करने है investment decision working capital management ratio analysis capital structure ठीक है जी यह आपके priority पर रहेंगे और second priority पर कहा रहने वाले बेटा छोड़ना कुछ नहीं है लेकिन मैं आपको priority सेट करके अधा रहा हूँ cost of capital जो इक comparatively easier question होते हैं cost of capital हो गया आपका leverage हो गया ठीक है जी और कॉंस चप्टर बचा हमारा एक दो तीन चप्टर और का हमारा कॉंस रहे गया भई dividend decision ठीक है जी तो इस तरीके से आप यह करेंगे अगें बेटा आपका sequence क्या रहेगा आपका investment decision working capital management, rationalist capital structure इसको priority पर करेंगे उसके आद इन तीनों chapter को करेंगे question काउन कोंसे करने है वो भी मैंने आपको बता दिया है revision question case based mcq और remaining module question ठीक है यह सारे आपको cost के नहीं और fm के नहीं है अब सब्सक्राइब हमें time management भी बता दीजे बेटा आपको आपको यह जो है यह questions करने में आपको अराम से एक दिल लगेगा यहने की मान के जलता हूं आपको 12 से 14 गंटे लगेंगे सारे revision question देखने में ठीक है जी सब case based mcq देखने में कम से कम आपको 4 से 5 गंटे लगेंगे ठीक है और remaining module question तो सब जितने कल लो उतने कम है अच्छा यहां पर बिटा theory और डाल देता हूं मैं theory में मैंने तीन गंटे के lecture दे लखें वह कर लेना ठीक है दोना ही cases में FM के case में बताओं आपको तो यहां पर आपको अराम से 8 से 10 hours लगेंगे revision question करने में case based में मान लो बिटा 3 से 4 hours और remaining module में जितना time बचे उतना time हा फिर module में लगा देना एक चलिए तो यह बात हो कि हमारे time management की अब सर्थ बात कर लेते हैं, methr con-k bought डावट कर लेंगा तो इसकी मेरत्न कंड़ेंगे और इसमें ओंड़ेंगे case में 36 pm रहेगा यहाँ पर जब भी साड़ेच है पी एं counsel क्या होगी विटड़ में तेशिरा हमारी sings 70 plusars pages हम एक श И경ी is और यहां पे मापर हमारी 40 अ क्यों 20 अनल कि यहां हम cost के अंदर cost के अंदर हम कौन कौन से chapter cover करेंगे वो मैं आपको बतायता हूँ मेटा cost sheet ठीक है जी overheads ABC ठीक है आपका process standard marginal ठीक है cost sheet होगे हमारा overheads होगे process होगे standard होगे marginal होगे budget service costing material बचा आपका employee cost बचा जो हमारे सा second priority वाले थे यह बचे हमारे तो इसको बेटा मैं अलग से live मेराधन में cover नहीं करूँगा लेकिन मैं इसके pre-recorded batch आपको provide कर दूँगा इन chapter के मैं लग देता हूँ यहाँ पे pre-recorded batch pre-recorded videos of remaining chapter ठीक है जी remaining chapter की बेटा मैं आपको pre-recorded share कर दूँगा तो आप उससे देख ले ना वहाँ से आपका हो जाएगा अगर आपको उन chapters में complication है तो अगर बेटा FM की बात करें तो मेरा target रहेगा बेटा all chapters ठीक है जी आपको मेरे साथ लगना है मैं पूरा अपना 100% commitment दूँगा सारे 6 वजे हम स्टार करेंगे 12, 1, 2 जितना बचेंगे हम सारे chapters यहां पर cover करेंगे ठीक है जी अगर एकाथ रहे गया तो अगले दिन करा दूँगा अनना सारे chapter का मेरे target है कि मैं सारे के सारे chapter यहां पर आपको cover करा हूँ ठीक जी अप coverage में हम क्या करेंगे में दोनों ही cases में हम concept तो करेंगे ही करेंगे सारे concept मैं आपको revise करा हूँगा obviously fast track basis पे क्योंकि सार हमाई पस time कम होगा plus हम सार साथ में कुछ important या फिर comprehensive question बोलना चाहूँगा मैं हमने कुछ comprehensive question भी कर लेंगे पतला सर ऐसे question जिसमें काफी सारी adjustment cover हो रही हो हर chapter से हो सकता है एक दो question हो बस इससे जादा नहीं होगे क्योंकि due to limitation of time हम उत्ता ही करेंगे ठीक लेकिन यह मैं आपको comprehensive question करा दूँगा जिससे मैंने जो concept समझाया आपको hand to hand करते रहें प्लस प्लस बेटा lots of example बहुत सारे example में लेकर हो इसके अंतर जिससे आपको हर एक question की जो अच्छे-च्छे adjustment cover हो जाएंगी ठीक है जी तो इस तरीके से हम करेंगे जो YouTube चैनल उसके आपको मिल जाएगी ठीक है इसके लावा बिटा आपको कहीं भी दिक्कत आती है मेरे नंबर पर connect करो ठीक है जी I am available for you ठीक है कोई भी दिक्कत कोई भी परिशानी आप में से connect कर सकते हो regarding to any concept regarding to any question कहीं planning में डाउट है मैं सब सीजियों में आपकी help करोगा ठीक है जी तो यह हमारा पूरा माइस कर लू में up to the papers ठीक है जी चरी तो बटा इस सीच पर प्रिपेशन स्टार्ट कर दीए देखो मैं आपको यह नहीं बता रहा कि सुभे आला करो दुपैर यह वाला करो दो घंटे में आला करो तीन घंटे में आला करो हर बच्चे की अपनी स्पीड होती है लेकि मैं आ